Hello friends, unbox service में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग घर पे molly fish रखते हैं और आपका फिश कुछ ही दिनों में मर जाता है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आज आपको तीन इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, अगर आप लोग पूरा देखते हैं और ये तीनों बात को फॉलो करते हैं तो आपका फिश नहीं मरेगा। आप जरूर ट्राई करके देखिएगा। दोस्तों, पहले बात में तो आपको पता ही है कि मैं ऑक्सीजन पंप लगाने बोलता हूँ। आप लोग हमेशा ऑक्सीजन पंप कोई भी फिश रखे उसमें लगाना ही होगा आपको, क्योंकि आपका फिश अगर लंबा लाइफ जीना उसको देना है तो आप लोग ज़रूर उसमें ऑक्सीजन लगाएं। दोस्तों, और आपको हमेशा चलने देना है molly fish के कंडीशन में। आप बस एक घंटे के लिए कभी-कभी बंद कर सकते हैं, उसके बाद आपको चालू कर देना है। और दूसरे पॉइंट में आपको ध्यान देना है कि आपको molly fish को डायरेक्ट सूखा हुआ दाना नहीं देना है। मैं आपको दिखाता हूँ। आपको एक कप ले लेना है, उसके अंदर पानी डाल लेना है, थोड़ा पानी, उसके बाद उसमें दाना डाल देना है और उसको आधे घंटे के लिए फूलने देना है। फूलने के बाद थोड़ा उसका साइज बढ़ जाएगा और उसको बाद उसको दाना डाल देना है। आप लोग देख सकते हैं इसमें फिश को डालते के, के साथ ही तुरंत फिश खा लिया और ये आराम से खा लेगी और इसको तोड़ने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, फिश आराम से खा लेती है। सूखा हुआ दाना देने से क्या होता है, फिश नहीं खा पाती बढ़िया से और पेट में जाके उसका प्रॉब्लम हो जाता है और कुछ दिन के बाद फिश खाना खाना छोड़ देती है और मर जाती है। दोस्तों, आप लोग हमेशा पानी में भिगो के आधे घंटे के लिए डालिएगा और आराम से फिश खा लेगी। दोस्तों, और आपको कितना दाना देना ये भी मैं बता देता हूँ। दोस्तों, अगर आप लोग के बिग साइज़ का molly fish है, जैसा मेरा ये अभी बच्चे भी दिए थे, तो आपको दस दाना देना है सुबह और रात में, बस दो ही टाइम देना है। और अगर आपका छोटा फिश है तो दो दाना एक फिश को, और अगर मीडियम साइज का फिश है तो तीन दाना आपको देना है या चार दाना भी दे सकते हैं। आप लोग बस देख लीजिएगा कि एक मिनट के अंदर दाना ख़त्म हो जाना चाहिए, इतना दाना आप दीजिएगा। दोस्तों, आपको तीसरे पॉइंट में आपको ध्यान देना है कि अभी आप लोग देख रहे हैं कि फिश इसको बार-बार डिस्टर्ब कर रही है, इसको खाने नहीं दे रही है, बार-बार इससे लड़ाई कर रही है। ऐसा molly fish अक्सर करते हैं, इसलिए आप लोग ध्यान में रखिएगा कि अगर आप पाँच छः फिश रखते हैं तो कोई ना कोई फिश डिस्टर्ब करता है, एक दूसरे को खाने नहीं देता है। तो आप लोग थोड़ा पानी में डालने के बाद उसको क्रश कर लीजिएगा, उसको दाबिएगा तो वो दाना चूर हो जाएगा। उसके बाद आप जो फिश नहीं खा पाती उसके पास ही गिराइएगा दाना, फिर वो कुछ ना कुछ खा लेगी। आप लोग ये ट्राई करके देखिएगा। अक्सर फिश इसलिए मरती है molly fish क्योंकि दूसरे फिश उसको नहीं खाने देते हैं। आपको हमेशा नोटिस करना है कि आपका हर फिश दाना कुछ ना कुछ खा ले, ये ध्यान में रखना है। अगर आप ज़्यादा फिश रखते हैं तो आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। दोस्तों चलिए इस वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.